हेलो फ्रेंड्स, बीएससी स्टूडेंट्स के लिए बनाए गए इस चैनल में vk competition class में आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा कि बीएससी एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक आ गए हैं और अधिकतर बच्चों के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की आवश्यकता होगी। इसी क्रम में आज हम फिजिक्स के पेपर सेकंड के संपूर्ण जो पाँच यूनिट हैं उसमें जो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। और हम मुझे विश्वास है कि लगभग सेवन से एट्टी परसेंट क्वेश्चन इसी के अंदर से आ जाएँगे। तो आप कुछ ना कर पाएँ, अगर आपने पहले से पढ़ लिया तो बेहतरीन है, लेकिन अगर नहीं पढ़ पाए हैं तो इन क्वेश्चनों को अच्छे से कर लीजिएगा। ठीक है, हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यूनिट फर्स्ट के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखिए। पहला है क्रिस्टलीय तथा अक्रिस्टलीय ठोसों की तुलना करना, दूसरा है पैकिंग फ्रैक्शन पर, तीसरा है यूनिट सेल पर। आप वीडियो को पॉज करके इसको लिखते जाएँ, हम सिर्फ आपको बिगनर्स स्टेज सेल को समझाइए। क्रिस्टल में सममिति के बारे में बताना है आपको, मिलर इंडेक्स को अच्छे से ध्यान देकर जाना। इसके बाद ब्रेग का इक्वेशन, व्युत्क्रम जालक और क्रोनिग पेनी मॉडल, ये कुल आठ क्वेश्चन हैं जो यूनिट फर्स्ट से जो मुझे लगा कि ये इम्पोर्टेंट है और इन्हीं में से आ जाएगा। और इनमें से भी बता दें हम आपको, तो आप मिलर सूचकांक को, ब्रेग इक्वेशन को और क्रोनिग पेनी मॉडल, इन तीन को कर लीजिएगा, इन्हीं में से आ जाएँगे। लेकिन फिर भी सहूलियत के लिए आठों को याद कर लीजिएगा हो सके तो। ठीक है, अब सेकंड यूनिट पर चलते हैं। सेकंड यूनिट ये रही। पहला क्वेश्चन है बोर मैग्नेटॉन से क्या तात्पर्य है, एक बोर मैग्नेटॉन का मान लिखिए। इसका ये मतलब है कि ये जो शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं उसमें ये आ सकता है क्वेश्चन। ड्यूलिंग पेटिट का नियम बताना है, चिरसम्मत सिद्धांत द्वारा इसे नियमित करना है और इसकी जो भी कमियां हो उसको बताना है। होल इफेक्ट बताना है, किसी ठोस के लिए गुणांक के लिए होल गुणांक का व्यंजक ज्ञात करना है। चुंबकत्व के निम्न पदों की परिभाषा देना, उसमें आपको चुंबक चुंबकन तीव्रता, चुंबकीय प्रेरण, चुंबकनशीलता, चुंबकीय प्रवृत्ति, इन चार चीज़ों की परिभाषा देनी है। उसके बाद आपको प्रतिचुंबकीय, अनुचुंबकीय एवं लोह चुंबकीय पदार्थों में अंतर बताना है। बी एच वक्र की सहायता से शैथिल्य हानि को समझाना है। अनुचुंबकत्व के लैंजेवन सिद्धांत की विवेचना करनी है और साथ ही चुंबकीय प्रवृत्ति के लिए क्यूरी का नियम बताना है। और आठवां क्वेश्चन है लोह चुंबकीय पदार्थ अनुचुंबकीय पदार्थ से किस प्रकार भिन्न है। लोह चुंबकीय पदार्थ के लिए क्यूरी वाइस का नियम प्राप्त कीजिए तथा क्यूरी ताप की विवेचना कीजिए। तो ये क्वेश्चन है यूनिट सेकंड के लिए, इनको आप कर लीजिएगा।
अब चलते हैं यूनिट थर्ड पर। यूनिट थर्ड पर देखते हैं हम। पहला क्वेश्चन है, शुद्ध या आंतर अर्धचालक एवं अशुद्ध या बाह्य अर्धचालक से आप क्या समझते हैं? देखिए, शुद्ध लिखा आए या आंतर लिखा आए, दोनों एक ही है। ऐसी अशुद्ध और बाह्य एक ही है। इसके बाद प्रकाश उत्सर्जक डायोड को अच्छे से कर लेना। प्रकाश उत्सर्जक डायोड की रचना, कार्यविधि व उपयोग। अर्ध तरंग एवं पूर्ण तरंग दृष्टकारी, ये तो पढ़ा ही होगा आपने ट्वेल्थ में। शुद्ध अर्धचालक में इलेक्ट्रॉनों तथा होल की सांद्रता में व्यंजक व्युत्पन्न कीजिए तथा फर्मी ऊर्जा स्तर बताना है। अशुद्ध अर्धचालक क्या है? एन तथा पी प्रकार के अर्धचालकों का बनना ऊर्जा बैंड आरेखों की सहायता से समझाइए। पी एन संधि डायोड में आपको अग्र एवं पश्चिम नीति बना, बनानी है, विद्युत परिपथ बनाना है उसका और अभिलाक्षणिक वक्र खींचना है। सोलर सेल की बनावट व कार्यविधि का वर्णन करना है, इसके क्या उपयोग हैं इसके बारे में देखना है। पूर्ण तरंग दृष्टकारी का परिपथ खींचकर इसकी कार्यविधि का वर्णन करना है, इसकी दक्षता एवं ऊर्मिका घटक वोल्टेज नियमन के लिए व्यंजक ज्ञात करना है। ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन है ये थर्ड यूनिट के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इनको देख लीजिएगा। इसमें भी लेड को, पी एन संधि डायोड को, इन दोनों को अच्छे से देख लीजिएगा। अब चलते हैं अगले यूनिट पर। अगले यूनिट, यूनिट फोर, इसमें आपको देखना है प्रवर्धक से आप क्या समझते हैं, आदर्श प्रवर्धक के अभिलक्षण क्या हैं, इसको बताना है आपको। प्रवर्धकों में विरूपण से क्या तात्पर्य है, इसको बताना है। आरसी युग्मन प्रवर्धक के गुण व दोष बताने हैं, मॉडुलन एवं संसूचन उदाहरण सहित समझाने हैं। इसके आगे एकल स्टेजी उभयनिष्ठ उत्सर्जक लघु सिग्नल प्रवर्धक की कार्यविधि का वर्णन परिपथ आरेख खींचकर कीजिए। धारा लब्धि, वोल्टेज लब्धि व शक्ति लब्धि के लिए क्या निकालने हैं, व्यंजक प्राप्त करने हैं। द्विस्टेजी आरसी युग्मन प्रवर्धक का परिपथ खींचना है, इसके विभिन्न अवयवों के लिए के कार्य समझाने हैं। सातवां क्वेश्चन है, उभयनिष्ठ आधार विधा में एनपीएन ट्रांजिस्टर प्रवर्धक की कार्यविधि का वर्णन करना है। हाइब्रिड तुल्य परिपथ की सहायता लेकर धारा लाभ, विभव लाभ तथा पावर लाभ के लिए व्यंजक निर्मित करने हैं। इलेक्ट्रॉनिक परिपथों में शोर से क्या तात्पर्य है, यह कितने प्रकार के होते हैं, इनको समझाना है। उत्सर्जक अनुगामी क्या है, उपयुक्त परिपथ बनाकर समझाइए तथा विशेषताएं भी लिखिए। दौलित्र किसे कहते हैं, इसका सिद्धांत समझाना है तथा बर्कहाउसन प्रतिबंध की स्थापना करनी है।
हार्टले दो लित्र का विद्युत परिपथ खींचकर कार्यविधि समझाइए तथा आवृत्ति का सूत्र लिखिए। पुनर्निवेशी प्रवर्धक से आप क्या समझते हैं तथा ऋणात्मक और धनात्मक पुनर्निवेशी प्रवर्धक क्या हैं। कालपिट दो लित्र का आवश्यक परिपथ बनाकर समझाना है। इसके बाद मॉड्यूलेशन के बारे में बताना है कि मॉड्यूलेशन से आप क्या समझते हैं, इसके प्रकार, आयाम मॉड्यूलेशन को समझाते हुए बैंड चौड़ाई ज्ञात करनी है। और लास्ट में क्वेश्चन है इस यूनिट का, आयाम मॉड्यूलेशन का सिद्धांत समझाइए तथा मॉड्यूलेशन गुणांक को परिभाषित करते हुए आयाम मॉड्यूलित तरंग का समीकरण व्युत्पन्न कीजिए। तो ये है यूनिट फोर्थ के fifteen question. Unit first, second, third के एट एट क्वेश्चन हो गए हैं, यूनिट फोर्थ के फिफ्टीन क्वेश्चन। अब लास्ट यूनिट रह गई है यूनिट फिफ्थ। यूनिट फिफ्थ में सिर्फ चार क्वेश्चन हैं। एक तो वेट केमिकल विधि से आप क्या समझते हैं, दूसरा नैनोलिथोग्राफी क्या है, धातु तथा अर्धचालकीय नैनो पदार्थों को समझाइए, और चौथा है नैनो टेक्नोलॉजी के अनुप्रयोग पर निबंध लिखिए। तो ये रहे Bsc final year के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि और सब्जेक्ट के आपको अगर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन चाहिए हो तो बताइएगा, और साथ में अगर आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें एवं हमें मोटिवेट करें। Thank you so much.